हालो गाइस, वेलकम्स तू पूरी पढ़ाही, तो आज हम देखेंगे eously style attribute का text alignment, tex alignment मतलब के आपको text कहां लगाना है, उपर लगाना, नीचे लगाना है, left लगाना है, right लगाना है, ठीक है, तो ये text alignment कैसे करते हैं, इसके लिए आपके पास एक tag होता है, text align, a-l-i-g-n, ठी element जो आपका horizontal alignment है मतलब कि left right और center तो इससे क्या कर सकते हैं आप left कर सकते है right कर सकते हैं तो इस तर देखेंगे हम के center कैसे करेंगे और right कैसे करेंगे क्योंकि जो left है वो तो by default रहता ही है हमारे पास इसके लिए एक example है style text align center center की spelling जो है आप यह लिखेगा c-e-n-t-e-r काफी लोगों के mistake ही होती है कि c-e-n-t-e-r ही लिखते हैं तो उनका code work नहीं करता है तो आपका code में यह लिखना है c-e-n-t-e-r और इसको हम center भी कर सकते हैं और right भी कर सकते हैं और जो left होता है वो तो by default र यहां पर इसमें हमने center heading यह आपको अल्रीडी पता होगा कि जो हमारा style attributes है वो starting tag में डलता है starting यह closing tag यह starting tag है h1 की तो starting tag में आपका सारे style tag डलेंगे इसको हम save करते हैं centered heading को तो यह सब चीज़़े हमारी center में आनी चाहिए इससे हम save करते हैं html 12 यह already save है तो हम इसे open करके देखेंगे html 12 actually में work कैसे कर रही है open with करेंगे google chrome पर और यहां पर हम देख सकते हैं कि हम html के due text है उसको हम center में कैसे ला सकते हैं सिर्फ center लिखके आप center में इससे text ला सकते हैं अभी हम देखेंगे कि अभी तो हमारा यह क्या हो गया center हो गया और second वाला आप यह हम भी देख सकते हैं कि जो paragraph लिखा हुँ है वो left में लिखा हुआ है जो कि by default आता है by default आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा यह left में आएगा आपको center और right लिखने के लिए आपको right और center लिखना पड़ेगा ठीक है न है इसकी जगे center की जगे हम right भी कर सकते हैं जो कि R I G H T है ठीक है इसे save as करते हैं इसे save ही करते हैं इसके बाद हम इससे load करके देखेंगे reload करेंगे तो यह right hand side पर आ जाएगा तो हम यह सब चीज़े कर सकते हैं इसमें और हम अगर इसमें left लिखते हैं L E F T अगर इसमें left लिखते हैं और हम save करते हैं तो यह कहाँ पर आजाएगा अपका left में आ जाएगा ठीक है और अगर आप इसमें कुछ लिखते नहीं है कुछ भी नहीं लिख रहे हैं कुछ भी निख रहे हैं उसमें save कर रहा है तो अगर आप रिलोड कर रहे हैं तो यह लेफ्ट में रहे हो क्योंकि बाइद फॉल्ट यह लेफ्ट में रहता है ठीक है ना मैं अश्रा करता हूं कि आपको यह सब्सीरियस होन में आ रही होंगी कि HTML के alignments कैसे वकरते हैं कोई भी प्रॉलम हो तो आप इस comment box में डाल सकते हैं so thank you guys meet me on our next video stay tuned your feedback is valuable for all so please comment like and share with your friends thank you